फुल मेटल एलकमिस्ट पार्ट वन वेलकम टू मुवी एक्स्प्लेंड इन हिंदी इस वीडियो में हम एक्स्प्लेंड करने वाले हैं 2017 में रिलीज हुई एक दमागिदार और एमोशनल फैंटिसी फिल्म जिसका नाम है फुल मेटल एलकमिस्ट लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले ऐसी फ्रेश मुझेदार और लेटेस्ट कंटेंट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और नोटिफिकेशन बेल भी दबा दीजिए जिससे आपको ऐसी ही वीडियो की क्लिप्स से भरी एक्स्प्रेशन वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले मूवी की शुरुआत में हम एडवर्ड और एआई को देखते हैं दोनों भाई अपनी मा के साथ रहते थे अपने पिता के साथ उन लोगों ने अपना रिष्टा तोड़ दिया था एक दिन एआई और एडवर्ड क्राफ्ट की चीज़ें बना कर अपनी मा को दिखाने लगता है ठीक तबी एआई की मा पहार से नीचे गिर जाती है और उनकी मौत हो जाती है अपनी मा की मौत के बाद दोनों भाई बेहद अकेले पढ़ चुके थे ये दोनों भाई बचपन से अलकमी की किताबें पढ़ते हैं जिसमें लिखा था कि कई फॉर्मिलाज ट्रांस्मिलेशन सर्कल और कैमिकल का इस्तिमाल करके किसी भी मरे हुए इंसान को जिन्दा किया जा सकता है जैसे तैसे ये दोनों भाई काफी सारे कैमिकल, ट्रांस्मिलेशन सर्कल और लौ आफ इक्विलेंट एक्सचेंज ऑफ अलकमी की मदद से एडवर्ड की मा को वापिस जिन्दा करने की कोशिश करते हैं लेकिन जैसे ही ये दोनों ट्रांस्मिलेशन शुरू करते हैं, अचानक से बहुत बड़ा तूफान आ जाता है और दोनों भाई एक दूसरे से बिछड जाते हैं अगले सीन में रियॉले शेहर में दिखाया जाता है एडवर्ड फिलोसफर स्टोन लेने के लिए एक पैस्टर के पीछे भाग रहा था पैस्टर फिलोसफर स्टोन का गलत इस्तिमाल कर रहा था जिसकी वजह से शहर में काफी चीज़ें बरबाद हो चुकी थी पेस्टर एडवर्ड को मारने के लिए फिलोसफर स्टोन की मदद से उस पर हमला करता है इस दोरान पेस्टर को पता चलता है कि एडवर्ड का पूरा शरीर मेटल से बना हुआ है और वो एक फुल मेटल एलकॉमिस्ट है जो पूरे शहर में फेमस है ये बात जानने के लिए पैस्टर काफी हैरान होकर भागने लगता है जैसे तैसे एडवर्ड उसे पगड़ लेता है और उसके हाथ से फिलोसफर स्टोन की अंगूठी भी गिर जाती है ठीक तभी कॉलनेल रॉय अपने आदमियों के साथ वहाँ पहुचता है और उन दोनों को अरेस्ट कर लेता है इस दोरान लस्ट, एन्वी और गलटिनी नाम के लोग एडवर्ड की हालत देखकर हस रहे थे कॉलनेल रॉय फायर अलकमिस्ट थे क्योंकि उन्हें साइंस की मदद से अपने हाथों से आग जलाना आता था कॉलनेल रॉय फिलोसफर स्टोन फायर अलकमी की मदद से जला देते हैं कहा जाता है फिलोसफर स्टोन कभी भी बरबाद नहीं होता है लेकिन पैस्टर के पास जो फिलोसफर स्टोन था वो नकली था इस दोरान एडवर्ड के साथ देने के लिए उसका भाई AI भी वहाँ पहुचता है लेकिन AI हमेशा स्टील आर्मोस के गेटप में रहता था अब एडवर्ड को अरेस्ट करने के बाद AI शहर में हुए नुकसान को ठीक कर रहा था इस बीच काफी सारे लोग उसे फुल मेटल अलकमिस्ट और उसके जादू के बारे में पूचते हैं AI बताता है कि उसका भाई एक फुल मेटल अलकमिस्ट है और ये लोग अलकमी और साइंस की मदद से जादू करते हैं ठीक तभी AI से मिलने के लिए उसकी कजन विन्री वहाँ पहुचती है अब ये सीन यहीं कट हो जाता है अगले सीन में एडवर्ड से पूचताच की जा रही थी एडवर्ड बताता है कि मैं शेहर को बरबाद नहीं करना चाहता था मुझे अलकमी के बारे में पता है और मैं साइंस की मदद से जादू कर सकता हूँ लेकिन मुझे फिलोसफर स्टोन की जरूरत है जिससे की मेरा भाई AI का शरीर उसे वापिस मिल जाए और वो ठीक हो जाए कॉलोनल रॉय कहता है फिलोसफर स्टोन मिलने के बाद एडवर्ड पूरे शहर को बरबाद कर देगा वहीं एडवर्ड कहता है मैं AI का शरीर ठीक करने के लिए पूरे शहर को बरबाद करके फिलोसफर स्टोन को ढूड़ूंगा ठीक तभी एडवर्ड से मिलने के लिए शहर के जनरल हाकुरा और आफिसर हुग जाते है जनरल हाकुरा फुल मैटल अलकमिस्ट से मिलना चाहते थे और फिर एडवर्ड ओफिसर हक्स से बात करने लगता है एडवर्ड ओफिसर हक्स को पहचानता था और वो दोनों अच्छे दोस्त भी थे ठीक तभी एडवर्ड से मिलने के लिए विन्री चली आती है, विन्री एडवर्ड को डाट रही थी, क्योंकि फिलोसफर स्टोन की वजह से एडवर्ड का एक हाथ बुरी तरह से खराब हो चुका था, वही जनरल हाकूरा इंस्पेक्शन करने के लिए यहाँ पर आये थे, जन कुसरी तरफ हम लस्ट, एन्वी और गलटनी को देखते हैं, यह तीनों पैस्टर के साथ फिलोसफर स्टोन के बारे में बात कर रहे थे, पैस्टर को लस्ट ने ही फेक फिलोसफर स्टोन दिया था, लस्ट, एन्वी और गलटनी में अजीब तरह की शक्ती थी, जिसकी करते हैं सभी मिलकर एक साथ डिनर करते हैं अब रात के समय अपने कमरे में सोया हुआ था चाना की कादमी उसे अपने पास बुलाने लगता है वहां जाते ही एक बड़ा सा दर्वाजा खुल जाता है इसे गेट आफ टुथ कहा जाता है जिसके अंदर जाने के बाद एडवर् से बाहर लाया जाता है एडवर्ड के सामने एक आदमी खड़ा था जिसके पास उसकी बौडी नहीं थी वो कहता है मैं भगवान हूँ और मुझ में बहुत सारी शक्तियां है जिसकी वजह से मैं कुछ भी कर सकता हूँ इस बीच हमें पता चलता है एडवर्ड का दाया हाथ और बाया पैर मैटल से बनाया क्यूंकि बच्पन में जब अडवर्ड और एडवर्ड और AI ने मिलकर अपनी मा को बचाने की कोशिश की थी उसके बाद अपने भाई को इस यूनिवर्स में रखने के लिए एडवर्ड को अपने हाथ और पैर देना पड़ा एडवर्ड का स तो उसे मिल गया लेगन AI ने अपना शरीर खो दिया एडवर्ड कहने लगता है ये सब कुछ मेरी गलतियों की वजह से ही हो रहा है और तभी उसका सपना तूट जाता है अगले सीन में कॉलनल रॉय जनरल हकूरा के कहने पर एडवर्ड विन्री और AI को स्विंग लाइफ अलकमिस्ट शोव टकर के पास ले जा रहे थे शोव शहर के सबसे बड़े अलकमिस्ट है शोव अलकमी और साइंस की मदद से हुमन ट्रांस्मिलेशन करने की कोशिश कर रहे है कॉलनल बताता है दो साल पहले शोव ने शिमेरा को ट्रांस्मिलेट किया था और शोव से मिलने के बाद शोव बताता है दो साल पहले मेरी पतनी की मौत हो गई थी मेरी पतनी की मौत के बाद मेरी बेटी काफी अकेली पढ़ गई थी इसलिए मुझे यहाँ पर तुम्हारी नजर रखने के लिए भेजा गया है ये बात जानने के बाद कॉनलल रॉय को काफी बुरा लगता है क्योंकि आफिसर हग्स और कॉनलल अच्छे दोस्त थे गुसे में कॉनलल कहता है अब से मैं भी तुम पर नजर रखूँगा इधर शो बताता है कि दो साल पहले उन्होंने जिससे शिमेरा को बनाया था वो सिर्फ तीन शब्द बोल पाता है और अब तक वो म्यूटेशन को और भेधर तरीके से करने में लगे हुए अब एडवर्ड बताता है जब मैं अपनी मा को पाने के लिए गेट आफ टूथ के पास गया था तब मैंने अपना सब कुछ खो दिया था और मेरी वजह से AI का शरीर खो गया था और फिर मैंने AI के सोल को स्टील आर्मोर में ट्रांस्मिलेट कर दिया जिससे कि मैं उसकी बॉड़ी को ढून सकूँ और अगर उस दिन में अपना हाथ और पैर गेट आफ टूथ को नहीं देता तो फिर मुझे AI का सोल वापिस नहीं मिलता एडवर्ड AI की बॉड़ी वापिस पाने के लिए शो से मदद मांगता है शो एडवर्ड को डॉक्टर मार्को से मिलने के लिए कहता है क्योंकि काफी सालों से डॉक्टर मार्को फिलोसफर स्टोन की खोच कर रहे है एडवर्ड विन्री के साथ बांस में डॉक्टर मार्को से मिलने के लिए जाता है वहीं AI को ठीक करने के लिए शो उसे अपने लैब में रखते हैं इधर एडवार्ड अपने भाई को काफी मिस कर रहा था उसे हमेशा से ही AI की चिंता होती है क्योंकि वो आम लोगों की तरह नहीं है और उसकी जिंदगी भी इंसानों से काफी अलग है अब विंडरी के कहने पर ये दोनों बीच स्टेशन में उतर जाते हैं क्योंकि इस स्टेशन में विंडरी ने डॉक्टर मारको को देखा था कुछ तेर बाद ये दोनों डॉक्टर मारको का पता लगाते हैं ठीक तभी वहाँ पर लस्ट चली आती है ये वही ऑरत है जिसने पैस्टर को मारा था लस्ट डॉक्टर मारको को मारने के लिए यहाँ आई थी वो कहती है अब हमें डॉक्टर मारको की जरूरत नहीं है और फिर वो अपने Tentacles से मारको को मार देती है मरने से पहले डॉक्टर मारको एडवर्ड को ट्रांस्मिलेशन सर्कल देकर लेबरेटरी नमबर पाच के बारे में बताते हैं शो को इनफॉर्म करने के लिए एडवर्ड शो के घर वापिस चला आता है इस दौरान घर पर कोई भी नहीं था और फिर एडवर्ड देखता है शो ने एक नया शिमेरा बनाया है जो इनसान की तरह बातें कर सकता है ये शिमेरा बिलकुल शो की बेटी की तरह बात कर रहा था एडवर्ड समझ चुका था कि शो एक साइको है क्योंकि दो साल पहले उसने अपनी बीवी की बॉड़ी का इस्तिमाल करके पहला शिमेरा बनाया था और आज उसने अपनी बेटी और डॉक की बॉड़ी का इस्तिमाल करके नया शिमेरा बनाया है शो अपने एक्सपरिमेंट से काफी खुश था वहीं गुस्से में Edward शो को काफी बुरी तरह से मारता है ठीक तभी कमरे में AI पहुँच जाता है AI को उस बच्ची के लिए काफी बुरा लग रहा था इसलिए वो उससे माफी मांगता है कुछ देर बाद East Headquarters के Colonel Roy शो को Arrest करने के लिए आते हैं इस दोरान उस बच्ची की मौत की वजह से दोनों भाई बहुत अपसेट थे अगली सुभा Edward लाइबरेरी में Transmulation Circle के बारे में किताबे ढूडने के लिए जाता है उससे मिलने के लिए Officer Huggs लाइबरेरी में पहुचते हैं और उसकी मदद करने के लिए Officer Huggs और Lieutenant Transmulation Circle की किताब ढूडने लगते हैं इस बीच जनरल हाकुरा की मदद से Edward को Laboratory No.5 के बारे में पता चलता है Edward अपने भाई और Winry के साथ लैब में जाता है पूरा लैब खाली था जिस वजह से Edward परिशान था क्यूंकि वो समझ नहीं पा रहा था कि अब वो अपने भाई की बाड़ी वापिस कैसे लाएगा ठीक तबी AI अपने भाई पर गुस्सा करने लगता है AI कहता है मेरी बाड़ी मुझे कभी वापिस नहीं मिलेगी क्यूंकि मैं Edward का भाई नहीं हूँ पर तक फाइट करने के बाद दोनों भाईयों का गुस्सा शान्त हो जाता है इधर जनरल हकुरा और बागी officers को पता चलता है कि शहर में वार होने वाला है जनरल हकुरा वार की तैयारी करने के लिए कुछ officers से मिलते हैं इदर आफिसर हक्स मैप को ध्यान से देखते हैं और फिर उन्हें पता चलता है बिल्डिंग में लैबरेटरी नमबर पाँच कहीं नहीं है लेकिन मिलिटरी कैम्प को लैब नमबर पाँच भी कहा जाता है क्योंकि वहाँ पर काफी एक्सपेरिमेंट्स किये जाते हैं जैसे ही आफिसर हक्स इस बारे में अपनी टीम को बताने जा ही रहे थे ठीक तबी लस्ट आफिसर हक्स को मारने के लिए लाइबरेरी में पहुँचती है जैसे तैसे आफिसर कमरे से भाग कर फॉन बूत पर जाते हैं लेकिन अचानक आफिसर हक्स की मौत हो जाती है और सी इ इन दोनों को पता चलता है कि कॉलिनल रॉय ने आफिसर हक्स का खून किया है। बाकी साथ ही भी वहाँ चले आते हैं। कॉलिनल बताता है रोस के चहरे पर बाई तरफ तिल है लेकिन इस एनवी ने रोस का तिल दाई तरफ लगाया था और एनवी ने मेरा रूप लेकर आफिसर हक्स को मार दिया। इन सभी के शरीर पर औरोबोरोस टैटू बना था। कॉलिनल बताता है जिनके बाडी में इस तरह का टैटू बना होता है। उन्हें हुमन क्यूली कहा जाता है क्योंकि ये लोग इंसान नहीं होते हैं। आफिसर हक्स की मौत की बजहा से सभी को ये लग रहा था कि कॉलिनल खूनी है लेकिन इन तीनों ने मिलकर हक्स को मारा है। ठीक तभी एनवी शो को मारने के लिए जेल की तरफ जाती है। वहीं गलटनी और लस्ट मिलकर बाकी लोगों पर अटैक करने लगते हैं। इस दोरान कॉलनल को काफी चोट लग जाती है और फिर लस्ट को फालो करते करते एडवर्ड लेबरेटरी नंबर पाच में पहुँचता है जहां शो ने एई आई और विन्री को किडनेप करके रखा था। जो विन्री को मारने की धमकी देकर एडवर्ड का उसका दाया हाथ खोलने के लिए कहता है जिससे कि एडवर्ड की शक्तियां कम हो जाएं और फिर वो उसे फिलोसफर्स स्टोन दिखाता है जो अब तक उसके पास था। जनेंट कॉलनल और जनरल हकूरा भी लैब नमबर पांच में पहुंचते हैं जनरल हकूरा लस्ट के लिए काम करता था और अब वो दुनिया पर राज करना चाहते थे। जिसके बाद हकूरा की माथ हो जाती है। सोलजर्स के सोल से फिलोसफर स्टोन बना है और अब उन सोलजर्स के अंदर सोल नहीं है। इसलिए वो सभी मिलकर आम लोगों पर हमला करके उन्हें मार देंगे। ल्यूटेनेंट अपनी टीम के साथ मिलकर इन लोगों को रोकती है। इधर कॉलनल फायर एलकमी की मदद से सभी को जलाने लगते हैं। इधर एडवर्ड और AI मिलकर इन सोलजर्स को ट्रैप कर लेते हैं और गलटनी सभी को जिन्दा खाने लगता है। लगते हैं। इन दोनों को बुरी तरह से चला कर मार देता है। और फिर वो लस्ट के चेस्ट से फिलोसफर स्टोन निकाल कर एडवर्ड को दे देता है। जिससे वो अपने भाई की बाड़ी को वापिस ला सके। गलटनी लस्ट और एन्वी को मरता हुआ देख लेता है। और वो गुस्से में वहाँ से चला जाता है। इधर AI की बाड़ी को वापिस पाने के लिए एडवर्ड को किसी इंसान की बाड़ी को कुर्बान करना पड़ेगा। और तब जाकर AI को उसकी बाड़ी उसे वापिस मिलेगी। एडवर्ड अपनी बाड़ी की कुर्बानी दे कर देगा वहीं AI भी खुश था क्योंकि उसका भाई उसके साथ रहेगा मूवी के एंड में विंडरी एडवर्ड और AI अपने शहर में वापस जा रहे थे इस दोरान एडवर्ड अपने भाई से वादा करता है कि मैं बहुत जल्द तेरा शरीर तुझे वापस दिला दूँगा जो मेरी वजह से खो गया है और इसी डैलोग के साथ ये मूवी यहीं एंड हो जाती है